क्यों होती है पुलिस की वर्दी खाकी? क्या है इसके पीछे की वजह? भारत में सभी राज्यों की वर्दी खाकी, फिर कोलकाता की वर्दी क्यों होती है सफेद? जाने किस्सा खाकी का। दुनिया के हर देश में शांति और कानून व्यवस्था बनाए रखने का जिम्मा पुलिस का होता है। भारत में कोई भी अपराध कहीं पर भी क्यों ना हो, पुलिस हमेशा आपकी सेवा में तैनात नजर आती है। यहाँ तक कि कोई भारतीय त्योहार या धार्मिक अनुष्ठान क्यों ना हो, पुलिस की मुस्तैदी हमेशा बरकरार रहती है। हमारे कानून की पहली इकाई ही पुलिस है, लेकिन हम सब में से हर कोई कहीं ना कहीं पुलिस को पहचानने के लिए उसकी वर्दी का सहारा जरूर लेता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि पुलिस की वर्दी का रंग खाकी ही क्यों होता है? बस इसी बात की जानकारी देंगे आज हम अपनी इस खास रिपोर्ट में। तो चलिए शुरुआत करते हैं किस्सा खाकी का। खाक वर्दी यानी कि पुलिस। भारत में पुलिस की पहचान बन गई है ये खाक वर्दी, जिसे देखकर अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं। कलकत्ता को छोड़कर भारत के हर राज्य में पुलिस की वर्दी इसी रंग की होती है। अब इसके खाकी रंग के पीछे की असल वजह जानने के लिए हमें आपको 1907 के उस दौर में ले जाना होगा जब हमारा देश अंग्रेजों की गुलामी की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था। उस दौरान ब्रिटिश हुकूमत हुआ करती थी और उसी दौरान पुलिस सफेद रंग की वर्दी पहना करती थी। लंबी ड्यूटी होती थी, जिसकी वजह से वो जल्दी ही गंदी हो जाती थी और गंदी वर्दी भला किसे पसंद हो। अब पुलिस कर्मियों को अक्सर इसकी शिकायत रहती थी, इसलिए कई बार गंदगी को छिपाने के लिए वर्दी को अलग-अलग रंग में रंगाना शुरू कर दिया गया, जिस वजह से उनकी वर्दी अलग-अलग रंग में दिखने लगी, जिसे देखते हुए आला अफसरों ने पुलिस की वर्दी को एक रंग और गंदगी से बचाने के लिए खाकी रंग की डाई तैयार कराई। उस समय वर्दी को डाई करने के लिए उन्होंने पहले चाय के पत्ती का पानी और फिर कॉटन फैब्रिक कलर को डाई की तरह इस्तेमाल किया, जिसके कारण उनकी वर्दी खाकी रंग की हो गई थी, जिससे ना तो धूल मिट्टी दिखती और वर्दी को भी एक रंग मिलता। और हुआ भी कुछ ऐसा ही, पुलिस वालों को धूल मिट्टी और दाग धब्बों से तो खैर निजात नहीं मिली, लेकिन खाकी वर्दी ने उन दागों धब्बों को अपने पीछे छिपा लिया, जिसके बाद ये खाक रंग लोगों को काफी पसंद आया। और इसी के साथ ये कलर पुलिस के आला अधिकारी सर हैरी लम्सडेन को काफी पसंद आया और उन्होंने ही इसे सबसे पहले पहना था। इसी के साथ साल अठारह में सर हैरी लम्सडेन ने खाकी रंग की वर्दी को आधिकारिक तौर पर अपना लिया।
और तभी से ये वर्दी भारतीय पुलिस की पहचान बन गई। और तभी से ही ये खाक रंग आधिकारिक रूप से पुलिस की वर्दी में शामिल कर लिया गया, जिसके बाद तब से लेकर आज तक भारत के राज्यों में खाकी वर्दी ही पहनी जाती है। अब आपके मन में एक सवाल और उठ रहा होगा कि जब सब राज्यों की वर्दी का रंग बदलकर खाकी हो गया तो कोलकाता की पुलिस की वर्दी का रंग सफ़ेद क्यों? कोलकाता पुलिस की यूनिफॉर्म का रंग यूँ ही सफ़ेद नहीं होता, इसके पीछे विशेष कारण है। जी हाँ, सन 1845 में कलकत्ता पुलिस का गठन अंग्रेज़ों ने किया। इसी साल पहली बार कलकत्ता में पुलिस कमिश्नर की नियुक्ति हुई और ज़्यादातर पुलिस के नियम 19वीं शताब्दी में ही बनाए गए। इसी के चलते कलकत्ता पुलिस का ड्रेस कोड भी तय हुआ। उस समय ड्रेस कोड के लिए वैज्ञानिक तरीके से सोचा गया। दरअसल समुद्र के करीब होने की वजह से यहाँ काफ़ी गर्मी और नमी रहती थी। इस वजह से अंग्रेज़ों ने पुलिस के यूनिफॉर्म के लिए सफ़ेद रंग चुना, ताकि उनके यूनिफॉर्म से सूरज की रोशनी रिफ्लेक्ट हो जाए और उन्हें ज़्यादा गर्मी ना लगे।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आपको हमारी ये स्पेशल रिपोर्ट कैसी लगी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।